स्वागत है आप सभी का Tarun India Institute के इस यूट्यूब चैनल में, जहां हम लोग बात करते हैं Computer और उससे जुड़ी जानकारियों के बारे में। तो अब तक हमने bihar STET प्रिपरेशन के लिए कई सारे टॉपिक्स को कवर किया है जो हमारे सिलेबस का हिस्सा है। पिछले वीडियो में हमने B C D, ASCII, E B D I C इन सारे टॉपिक्स को कवर किया। आज हम देखने वाले हैं Grey Codes. क्या होते हैं Grey Codes, कहाँ होता है इसका इस्तेमाल, और अगले ही वीडियो में हम लोग देखेंगे कैसे हम बाइनरी को Grey Code में कन्वर्ट कर सकते हैं और vice versa. तो आइए खुद को खुद से थोड़ा और बेहतर बनाते हैं। क्या है Grey Code? इसे समझने के लिए सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा कि आखिर Grey Code आया ही क्यों। तो इसकी वजह जो है वो हमारे फ्रैंक ग्रे ने दिया था 1953 में। और क्यों ऐसा हुआ इसके लिए पहले हमें समझना होगा कि आखिर बाइनरी में ऐसी क्या दिक्कत आने लग गई जिस वजह से हमें Grey Code का इस्तेमाल करना ज़रूरी पड़ गया। तो सबसे पहले हम एक एग्जाम्पल लेते हैं और देखते हैं कि आखिर क्या प्रॉब्लम है। हमने लिया एक तीन और चार, इनका बाइनरी जो है वन वन और वन ज़ीरो ज़ीरो। अच्छा, दोनों को तीन तीन बिट में ले आते हैं। तो यहाँ प्रॉब्लम क्या है, अगर हम डेटा को एक्सचेंज करते हैं तो हमारा जो ट्रांसफरिंग है वो बिट बाय बिट ही होना है। तो अगर सक्सेसिव वैल्यू चेंज होती है तो उसके बहुत सारे बिट्स में कन्वर्जन होता है। जैसे तीन को अगर हम चार में बदलें तो वो देखिए, तो यहाँ तीनों का तीनों बिट जो है एक एक करके चेंज हो रहा है। मतलब ज़ीरो जो है वो वन हो रहा है, ये आपका सेकंड वाला वन भी ज़ीरो हो गया और लास्ट वाला वन भी ज़ीरो हो गया। इस तरह यहाँ तीन बिट का चेंज है। तो इसी प्रॉब्लम पे Grey Code आया। अब ज़रूरत इसलिए पड़ी क्योंकि जो डेटा एक्सचेंजिंग वाला जो सिस्टम है, मतलब कि डेटा कम्युनिकेशन और आ, बहुत सारा जो स्टोरेज सिस्टम है, इसमें जब इन एक्सचेंजिंग को नंबर्स एक्सचेंज करने का जब प्रोसेस अपनाया गया तो वहाँ बिट्स के फॉर्मेशन में बहुत सारी प्रॉब्लम आई। मतलब एक नंबर को दूसरे नंबर में हम चेंज करते हैं तो बहुत सारा का सारा बिट हमें चेंज करना पड़ता है, बहुत ज़्यादा बिट हमें चेंज करना होता है। तो इसी तर्ज पे हमारे फ्रैंक ग्रे साहब ने Grey Code को बनाया और Grey Code का जो मेन मोटो था वही यही था कि, कि जो दो सक्सेसिव नंबर्स या वैल्यूज़ होंगे वो वन bit के डिफरेंस पर ही होंगे। एग्जाम्पल के लिए हम फिर से लेते हैं तीन और चार। तो तीन का जो हमारा बाइनरी है वो है ज़ीरो वन वन और चार का जो हमारा बाइनरी है वो है वन ज़ीरो ज़ीरो। अब अगर हम यहाँ बात करते हैं Grey Code की, तो Grey Code और इसमें डिफरेंस क्या है? तो हम पहले थ्री को Grey Code में कन्वर्ट कर देते हैं। ये हो जाएगा आपका ज़ीरो वन ज़ीरो और ये हो जाएगा आपका चार का जो हमारा Grey Code है वो होगा वन वन ज़ीरो। ठीक है, ये हो गया हमारा Grey Code. अब ज़रा चेक कीजिए आप कितने bit का डिफरेंस है, बहुत कम। अगर आप देखें तो सिर्फ और सिर्फ ये पहला bit जो है वो चेंज हो रहा है हमारे सक्सेसिव नंबर के इंटरचेंज पे। दो सक्सेसिव नंबर्स एक ही bit के डिफरेंस पे होते हैं, तो सिस्टम को ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ता है, ज़्यादा क्लॉक स्पीड हमारा यूज़ नहीं होता है। तो यहाँ एक bit का डिफरेंस है अगर हम टू सक्सेसिव वैल्यूज़ को चेंज करें तो। अब बात आती है कि आखिर Grey Code का यूज़ कहाँ किया जाता है। तो इस Grey Code का इस्तेमाल जो है वो किया जाता है एरर डिटेक्शन में, कम्युनिकेशन में और डेटा स्टोरेज सिस्टम में। और हमारा जो मेन काम है इस Grey Code का वो है एनालॉग से डिजिटल कन्वर्जन में। इस तरह की चीज़ों में आज भी Grey Code का इस्तेमाल किया जाता है। तो ये है हमारे सामने बाइनरी और Grey Code का एक टेबल, जिसमें कि ज़ीरो टू नाइन के सभी डिजिट्स का बाइनरी और Grey Code दिया हुआ है। तो अगर आप दो सक्सेसिव नंबर को देखें तो यहाँ आपको वन bit का ही चेंज दिखेगा, जो कि इसका मोटो भी है। टू सक्सेसिव वैल्यूज़ जो है वो सिर्फ और सिर्फ वन bit के अंतर पे ही होंगी। तो अगले वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि किसी भी बाइनरी नंबर को कैसे हम Grey Code में कन्वर्ट कर सकते हैं और vice versa. तो मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। खुद को खुद से बेहतर बनाते रहिए। धन्यवाद।